So hello everyone, welcome to agroacademy. तो आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं fisheries एंड एक्वाकल्चर, कुछ कॉन्सेप्ट और एमसीक्यूज़ के बारे में बात करेंगे। ये पार्ट वन है तो इसमें जितना कवर हो पाएगा करेंगे, उसके बाद एमसीक्यूज़ का अलग से पार्ट कराएंगे, ठीक है। तो इससे पहले हमने आपके लिए Agriculture इंजीनियरिंग का जो पोर्शन है, ये भी माइनर सब्जेक्ट में आता है, वो भी माइनर सब्जेक्ट में आता है, लेकिन क्वेश्चन यहाँ से मिस नहीं होते, हर साल पूछे जाते हैं, तो उसको भी आप कवर कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हमने उसके लिए टेस्ट भी अरेंज कराया था आपके लिए, फ्री में टेस्ट है। एग्री इंजीनियरिंग का टेस्ट अगर देना चाहते हैं तो अच्छे जो क्वेश्चन आप डिस्क्रिप्शन लिंक वहाँ जाके दे सकते हैं, ठीक है। तो ibps afo के मेंस के पेपर के लिए उसको ध्यान के ध्यान में रख के बनाया जा रहा है वीडियो, तो आप इसको देख सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपको टेलीग्राम का, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम आ, कुछ स्टैटिक पोर्शन के बारे में बात करेंगे कि अभी Fisheries में कुछ जो स्टैट्स निकल के आए कि इंडिया की रैंक कितनी है, कितना नेशनल जीवीए है, एग्रीकल्चर में कितना जीवीए है, तो वही कंट्रीब्यूशन अगर देखेंगे, आ, कुछ डाटा इंपॉर्टेंट, उसको आप नोट डाउन कर लीजिए अपने बुक्स वगैरह में और इसे आप रिवाइज भी कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं top major inland capture fish production producing countries कौन कौन सी हैं, तो इंडिया उसमें टॉप में आता है, फिर चाइना है, उसके बाद बांग्लादेश है। तो top major inland capture fisheries यानी आपका जो आपके एक होती है कैप्चर Fisheries और एक होती है कल्चर Fisheries. कैप्चर में आपका इनलैंड जो आता है, इनलैंड में आपके रिवर हो गए, पॉन्ड्स, टैंक, जो फ्रेश वाटर, ब्रैकिश वाटर के रूप में हम फिश को कैप्चर करते हैं, ठीक है, तो उसको आपका इनलैंड, मेजर इनलैंड में आ जाता है और इंडिया इसमें आपका टॉप में आता है। Top marine culture fish producing country कौन सी है? आपका चाइना टॉप पे है और इंडिया की रैंक सिक्स्थ है। तो मैरीन कल्चर में अगर हम बात करते हैं तो मैरीन यानी समुद्र से जितने भी मछलियाँ पकड़ी जाती हैं, जो हर एक कंट्री कोस्टल एरियाज होते हैं, समुद्र से जो मछलियाँ पकड़ी जाती हैं उसको मैरीन कल्चर बोलते हैं। चाइना टॉप पे क्यों है वो आप समझ सकते हैं क्योंकि उनकी कोस्टल एरिया उतनी ज़्यादा है और उनके पास अच्छी टेक्नोलॉजी वगैरह भी है। उसके बाद है टॉप कैप्चर्ड Fisheries की बात करें, कैप्चर fishery में आपका मैरीन और इनलैंड दोनों अगर देखते हैं तो चाइना टॉप पे आता है, ठीक है, और इंडिया की रैंक फोर्थ। अगर सिर्फ मेजर इनलैंड की बात करते हैं तो इंडिया टॉप पे है, ये याद रखना। अगर पूछे कि टॉप कैप्चर Fisheries में किस इंडिया की रैंक क्या है तो वो फोर्थ है। कैप्चर में आपका मैरीन और इनलैंड दोनों आ जाता है। टॉप एक्सपोर्टर कौन है? चाइना है और इंडिया की रैंक फिफ्थ है। नेशनल ग्रॉस वैल्यू एडिशन की बात करें तो आपका 1.069, ऑलमोस्ट 1.1% है। नेशनल एग्रीकल्चर जीवीए की बात करते हैं Fisheries का तो 6.8786% जो कि 21-22 का है at constant price. State with highest marine production, India में हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा मैरीन प्रोडक्शन आपका गुजरात करता है, उसके बाद तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश है। अब वर्ल्ड में बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि इंडिया की रैंक क्या है। अगर वर्ल्ड में पूछें तो फिश प्रोडक्शन में थर्ड है, ऑलमोस्ट 8% ग्लोबल शेयर करता है इंडिया दुनिया भर में, और सेकंड किस में है? एक्वाकल्चर प्रोडक्शन में है, ठीक है, पूरे दुनिया में, पूरे विश्व में।
उसके बाद है नेशनल फिश फार्मिंग डे कब है आपका? दस जुलाई को है। ये क्यों मनाया जाता है, किसके ऑनर में? Contribution of professor doctor Hira Lal Chaudhary and doctor K H Alikunhi, ठीक है। तो ये दो प्रोफेसर हैं जिनका काफ़ी बड़ा योगदान रहा है, तो उनके ऑनर में हम लोग नेशनल फिश फार्मिंग डे मनाते हैं दस जुलाई को। उसके बाद ये है वर्ल्ड टूना डे कब मनाते हैं? दो मई को रहता है। वर्ल्ड fishery डे कब ऑब्जर्व करते हैं, कब मनाते हैं, कब है ये? इक्कीस नवंबर को, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट डेट हैं, आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। अपनी कोस्टल एरिया के बारे में बात करते हैं तो लगभग 8118 किलोमीटर के अराउंड है। Exclusive zone, exclusive economic zone, exclusive E E Z, ये, ये कितना है अपना? 2.02 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। अभी आपको हम आगे दिखाएंगे कि क्या होता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और अगर हम बात करते हैं lowest ground water brackish water कहाँ पे है, तो कर्नाटका में। कौन से स्टेट में पूछे तो कर्नाटका में, ठीक है। तो अगर हम ये वाली पार्ट के ऊपर बढ़ते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, क्योंकि अगर किसी कंट्री को अलाउ कैसे होगा कहाँ तक मछलियाँ पकड़नी हैं, क्योंकि हर एक कंट्री का अपना कोस्टल जोन है, ठीक है, अलग अलग जोन है, तो हर एक कंट्री को एक बाउंड्री दी जाती है, ठीक है। ये किसके द्वारा निर्धारित किया गया था? UN clause, United Nation Convention on on the law of seas. तो इनके थ्रू 133 कंट्री हैं इसके अंडर में आती हैं, और ये बताते हैं कि स्पेशल राइट्स दिया जाएगा हर एक कंट्री को कि उसी एरिया के अंदर आप अपना फिशिंग वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो ये डॉट डॉट एरिया दिख रहा है, तो आपका बेस लाइन ये हो गया। बेस लाइन से आपका 12 मीटर की दूरी पे जो होता है टेरिटोरियल सी जिसे बोलते हैं, ये आपका 12 नॉटिकल माइल पे होता है। बेस लाइन से लेकर 12 नॉटिकल माइल की जो दूरी होती है वो टेरिटोरियल सी बोलते हैं। और वहीं बेस लाइन से लेकर अगर आप 24 नॉटिकल माइल तक पहुंच जाते हैं तो उसको बोलते हैं कॉन्टेजियस जोन, ठीक है। तो ये दोनों जोन आपको क्लियर हो गए कि बेस लाइन से लेकर अगर आप 12 नॉटिकल माइल तक आते हैं उसको बोलते हैं टेरिटोरियल सी या फिर टेरिटोरियल जोन, या फिर उस अगर 24 नॉटिकल माइल तक आते हैं उसको बोलते हैं कॉन्टेजियस जोन, ठीक है। अब जो ये यूनिक्लॉज है, यूनिक्लॉज ने बोला है कि जो भी कंट्री है, हमने लॉ बनाया है कि लगभग 200 नॉटिकल माइल तक आपका ये जो एरिया रहेगा फिशिंग करने के लिए, ठीक है, वहीं तक हम अलाउ करेंगे, उसके बाहर आप नहीं जा सकते, दूसरे कंट्री में घुस नहीं सकते। 200 नॉटिकल माइल तक आपको स्पेशल राइट्स हैं, वहाँ तक आप कैप्चर कर सकते हैं fisheries को। हर एक कंट्री के पास अपना एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, उसी के अंदर वो बाउंडेड होते हैं कि उसी के अंदर आपको फिशिंग वगैरह करनी है, जो मर्जी आप करो, दूसरे के एरिया में नहीं घुसना है, ठीक है। तो अब इसमें बहुत सारे कंट्री का लॉस भी हो रहा है, क्योंकि अगर जिस कंट्री की बाउंड्री बहुत ज़्यादा है और उससे सटा कोई देश है, आपने देखा कि चाइना घुस जा रहा है किसी और के ई जेड में, रसिया रसिया परेशान रहता है, तो ऐसी चीज़ें रहती हैं इस चीज़ को लेकर, ठीक है। लेकिन लॉ सबके लिए सेम है, सबको पालन करना पड़ता है। तो ये आप समझ गए जो हमने ई जेड आपको समझाया 2.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है अपना एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन इंडिया का। उसके बाद हम टाइप ऑफ Fisheries के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपके दो प्रकार हैं, कैप्चर fishery और कल्चर fishery. कैप्चर fishery के बारे में अगर हम देखते हैं तो इस टाइप में जो फिश होती हैं, जो मछलियाँ होती हैं, उनको हम डायरेक्टली कैप्चर करते हैं। कहाँ से? वाटर बॉडीज़ में से, जैसा कि आपका लेक्स हो गया, सी हो गया, पॉन्ड्स हो गया, तो यहाँ से हम डायरेक्टली उसको कैप्चर करते हैं। इसमें आपके दो टाइप आते हैं, मैरीन कैप्चर और इनलेट कैप्चर। उसके बाद है सेकेंड में कल्चर Fisheries. कल्चर Fisheries में क्या होता है, तो जो मछलियाँ होती हैं उनको हम पहले ग्रो करते हैं, उनको रेयर करते हैं, ग्रो करते हैं। किसमें? फिश टैंक में। जो फिशिंग टैंक होता है उसमें हम उसको रेयर करेंगे, ग्रो करेंगे, उनको अच्छे तरीके से कल्चर करके उनकी फिशिंग करते हैं। तो इसमें आपका फ्रेश वाटर आता है और ब्रैकिश वाटर। तो इसमें तीन टाइप के वाटर होते हैं। आपका एक सी वाटर हो गया, ठीक है, और आपका ये ब्रैकिश वाटर और आपका फ्रेश वाटर, ठीक है। तो सी का आपने देखा होगा कि जो मैरीन कल्चर करते हैं, बिल्कुल सी का जो बिल्कुल खारा पानी होता है, तो उसमें केवल उसी टाइप की मछलियाँ ग्रो होती हैं जो कि उसमें सर्वाइव कर पाती हैं। तो जो वाटर होता है उसकी सैलिनिटी बहुत ज़्यादा होती है। अब ब्रैकिश वाटर की बात करते हैं तो ब्रैकिश वाटर और जो ये फ्रेश वाटर होता है, सी वाटर जो होता है, उन दोनों का बीच का जो आप मान सकते हैं कि ना तो बहुत ज़्यादा समुद्र के पानी की तरह खारा होगा और बिल्कुल फ्रेश भी नहीं होगा। तो ये बीच वाला जो रहता है वो ब्रैकिश वाटर। तो ब्रैकिश वाटर कल्चर यानी कि आपके जो कोस्टल एरियाज़ हो गए और जैसे कि जहाँ पे नदियाँ आके मिल रही हैं, ठीक है, समुद्र से हमारा ये हो गया, समुद्र नदियाँ आके यहाँ पे मिल रही है, तो यहाँ पे आप बना सकते हैं ब्रैकिश वाटर, ठीक है, एक्वाकल्चर बना सकते हैं। तो उस तरीके से आप हर एक कोस्टल एरिया के बाजू में जहाँ पे नदियाँ आके मिलती हैं, क्योंकि वहाँ पे वाट, फ्रेश वाटर भी मिल रहा है और आपका समुद्र का पानी भी मिल रहा है, तो उस एरिया पे आप एक्वाकल्चर के रूप में ब्रैकिश वाटर में आप फिशिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो कल्चर Fisheries में आप समझ गए फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर और ब्रैकिश वाटर एक्वाकल्चर। और कुछ आपके मैरीन केग एक्वाकल्चर होते हैं और कुछ आपके ऑर्नामेंटल फिश कल्चर होते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आगे बात करेंगे। उससे पहले कल्चर Fisheries में फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर के लिए और ब्रैकिश वाटर एक्वाकल्चर के लिए अलग अलग आपके स्पीसीज़ भी हैं, ठीक है। जो अलग अलग मछलियाँ होती हैं उनके नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। कार्प हो गया, फ्रेश वाटर प्रॉन, म्यूरेल, ये जो आपके आपके एयर ब्रीदिंग फिशेज में आती हैं, ठीक है, म्यूरेल और कैट फिश, ठीक है। और ब्रैकिश वाटर में बात करते हैं तो ये अलग अलग आप नाम देख सकते हैं सभी के। तो ये नाम के साइंटिफिक नाम वगैरह भी हैं, आगे मैं आपको बताऊंगा, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
आगे बढ़ते हैं, तो ये हमने बात कर लिया ई ई जेड के बारे में। तो ये अब याद रखिए 2.01 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है अपना ई ई जेड इंडिया का, और 200 नॉटिकल माइल तक, अ, यून, अ, यून, यूएन क्लॉज के थ्रू, यूएन क्लॉज ने जो नियम बनाया हुआ है, सी का जो लॉ है, पर 200 नॉटिकल माइल तक कोई भी कंट्री अपना ई ई जेड डिसाइड करके वहीं तक फिशिंग कर सकती है, ठीक है। अब आगे इस डायग्राम को देखिए, यहाँ पे, अ, थोड़े बहुत एक दो टर्म है जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि पेलाजिक और एपी पेलाजिक, ठीक है। पेलाजिक स्टेज वो होता है जो आपके सी का सरफेस होता है, ठीक है। ये सी का सरफेस दिया हुआ है, सी के सरफेस से लेकर आप डीप सी तक जाते हैं तो उसमें अलग-अलग जोन बन जाते हैं, अलग-अलग एरियाज़ को उन्होंने डिवाइड किया है कि जो सी का सरफेस है सबसे ऊपर वाला लेयर पानी का वो आपका पेलेजिक जोन होगा, और एपीपेलाजिक जोन जो होगा आपका पेलेजिक से लेकर 200 डीप जाएंगे, ठीक है, जीरो से लेकर 200 जब मीटर नीचे तक जाएंगे उसको बोलते हैं एपीपेलाजिक या फिर फोटिक जोन, फोटिक स्टेज। यहाँ तक आपकी सनलाइट मिलती है। तो बहुत सारे जो, अ, फिश हैं यहाँ पे सर्वाइव करते हैं, जो जिनको सनलाइट वगैरह की ज़रूरत पड़ती है और बहुत डीप में नहीं रह पाते हैं, क्योंकि बड़ी मछलियाँ ही डीप में रहती हैं, जो छोटी-छोटी मछलियाँ रहती हैं इस जोन में आपकी आ जाती हैं, ठीक है। उसके बाद आपका मेजोपे-, मेजोपेलाजिक, मेजोपेलाजिक में आपका थोड़ी सी कम सनलाइट हो जाती है, टेम्परेचर धीरे धीरे यहाँ पे गिरने लगता है नीचे जाते जैसे ज़्यादा, दो सौ मीटर से लेकर वन थाउजेंड या सेवन हंड्रेड मीटर के नीचे तक जैसे जाएंगे वहाँ पर टेम्परेचर गिरने लगेगा। उसके बाद आपका प्योर डार्क जोन आ जाता है, बैथीपेलाजिक जोन, अ, प्योर डार्क जोन, यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गिर जाता है, कोल्ड वाटर बोलते हैं एक्चुअली, और कोल्ड वाटर की जो जो मछलियाँ सूटेबल होती हैं वो चली जाती हैं, माइग्रेट हो जाती हैं नीचे की तरफ, ठीक है। तो कोल्ड वाटर फिशेस के बारे में हम बात करेंगे आगे, तो कौन-कौन सी फिशेस माइग्रेट होकर कोल्ड वाटर के लिए चली जाती हैं। तो अलग-अलग मेन मेन यही दो तीन जोन हैं, आप इन्हें याद रखिए। एपीपेलाजिक जोन, एपीपेलाजिक जोन जिसे फोटिक जोन भी बोलते हैं, जो कि जीरो से लेकर 200 मीटर के डीप में रहता है और यहाँ पे सनलाइट अवेलेबल रहती है फिशेस के लिए, ठीक है। और भी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है आपको। आ, अब आगे बात कर लेते हैं मेन चीज़ हमारी, आ, प्यारी मछली। तो मछली के यहाँ पे अलग-अलग बॉडी पार्ट के नाम दिए हुए हैं, उसको आप एक बार देख लीजिए, याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे है स्केल्स जो इसके बॉडी के ऊपर चमकता हुआ लगा रहता है, अ, फिश स्केल बोलते हैं। गिल हो गया जहाँ से ये सांस लेते हैं। आँखें इसकी हैं यहाँ पे, माउथ है, और पेक्टोरियल फिन, पेक्टोरल फिन जिसे बोलते हैं ये, और एक होता है आपका पेल्विक फिन, एनल फिन और कॉडल फिन, ठीक है, और ये आपका डोर्सल फिन।
तो ये अलग अलग उसके फिन हो गए जो पंख होते हैं, और आपका लेटरल लाइन ये आपकी हो गई, ये बीच वाली लाइन। तो इसको ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक बार आप देख लो कि भाई क्या क्या मेन मेन जो पार्ट के नाम हैं फिश में कैसे होते हैं। तो यहाँ से आपका एक्चुअल जो पार्ट है Fisheries का वो स्टार्ट होता है। तो हम बात करने वाले हैं लाइफ साइकिल ऑफ फिशेस, ठीक है। तो इनकी भी जो लाइफ साइकिल होती है एक्चुअल जैसा कि आपका बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल होती है, जो एग से आपका क्या बनता है लार्वा, लार्वा से आपका प्यूपा, प्यूपा से आपका डायरेक्ट एडल्ट में जाते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से स्पॉन या फिर एग सेम होता है। तो जब दो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, मछलियाँ होती हैं, गैमेट रिलीज करती हैं एग्स के फॉर्म में, तो गैमेट से आपका लार्वा बनता है जिसे हैचलिंग बोलते हैं, और उसके बाद फ्राई स्टेज आती है, फिर जेवनाइल स्टेज, उसके बाद फिर एडल्ट, ठीक है, जो कि आपका फिंगरलिंग्स बोलते हैं। तो अलग अलग स्टेज के बारे में यहाँ पे देखते हैं। जैसे कि आपका स्पॉन हो गया, spawn is the eggs and sperm release और deposited into water by aquatic animal, ठीक है। जो आपके एग्स होते हैं स्पॉन के रूप में वो में वो वाटर में रिलीज करते हैं जो एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं। तो एग्स मिलके जब फर्टाइल होंगे तो वहाँ पे आपका यॉल्क सैक बनेगा जो कि जर्मिनेशन के लिए उत्तरदायी होता है। उसके बाद आपकी हैचलिंग स्टेज आती है। The larvae emerging from the fertilize egg after the hatching is called hatchling. जो लार्वा जो होता है तो फर्टिलाइज एग से जब वो इमर्ज करता है, वो बाहर निकलता है, उसको बोलते हैं हैचलिंग। यानी जो जैसे आपने मुर्गी के बच्चे देखे होंगे तो वो जब उसको हैचिंग होती है उसकी, तो मुर्गी के बच्चे उसमें से टूट के निकल जाते हैं बाहर। तो ऐसे बच्चे इसके मछलियों के बच्चे एक से बाहर निकल जाते हैं, तो उसी को बोलते हैं हैचलिंग। तो यहाँ पे आपके दो से तीन दिन लगते हैं ऑक्स एग से आपका हैचलिंग के रूप में वो बच्चे जब तक बाहर नहीं आते दो तीन दिन उसमें लग जाते हैं। उसके बाद आपकी फ्राई स्टेज आती है। फ्राई स्टेज में जो मछली के होते हैं बच्चे वो लगभग वन टू टू सेंटीमीटर के हो जाते हैं, ठीक है, उतने ग्रो हो जाते हैं। और इसमें आपके थोड़े बहुत माउथ बन जाते हैं, ठीक है, थोड़ा बहुत माउथ फ्रेम फ्रेम हो जाता है, जो कि जो छोटे स्मॉल साइज़ के जो प्लैंकटन होते हैं उसको फीड करने के लिए उनका उतना बड़ा मुंह हो जाता है कि वो थोड़ा बहुत फीड कर पाते हैं अपने आप को। It take about seven to eight ten days for the spawn to grow up to the fry stage. तो स्पॉन से लेकर फ्राई स्टेज तक आने में लगभग आपके सात से दस दिन लग जाते हैं। तो ये डेज़ इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डेज़ पूछे गए हैं पहले भी, तो डेज़ याद रखिए कि हैचलिंग की कौन कितने मतलब स्पॉन से आपका दो से तीन दिन में आपका हैचलिंग हो जाता है, और फ्राई स्टेज में एक सौ दो सेंटीमीटर की उसकी ग्रोथ हो जाती है और लगभग वो जू प्लैंकटन के रूप में मतलब स्मॉल फीडिंग करने शुरू कर देते हैं। उसके बाद आपका फिंगरलिंग स्टेज, फिंगरलिंग स्टेज की आपको ग्रोथ पता होनी चाहिए कि लगभग दस से पंद्रह सेंटीमीटर के वो हो जाते हैं, एक उंगली के बराबर आपकी जो उंगली होती है उसके बराबर के वो साइज़ के हो जाते हैं, और लगभग फिंगरलिंग से तीन से चार महीने लगते हैं, आप उसको बना के खाने के लिए तैयार हो जाते हो, ठीक है। It's take about thirty to sixty days for the fry to grow fingerling. तो ये लगभग फ्राई से अगर हम फिंगरलिंग की तरफ बढ़ेंगे तो लगभग उसको तीस से साठ दिन लग जाएंगे इसकी स्टेज पे आने के लिए।
तो सारे स्टेजेस आपको क्लियर हो गए, आ, क्या लाइफ साइकिल रहती है और कैसे वो ग्रो करते हैं, ठीक है। इनकी फीडिंग हैबिट वगैरह भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम बात करेंगे आगे। आ, उसके बाद इस चार्ट में अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको important Indian brackish water culture fin fishes की स्पीसीज दी हुई है और उनके अलग-अलग फूड और कौन सी फीडिंग हैबिट है वो बताया गया है। जैसे कि ये स्पीसीज है आपकी चाइनोस चाइनोस जो फ्राई स्टेज और फिंगर स्टेज पे होती है वो डायटम्स खाती हैं और फिरोना मिनी फेरस खाती हैं, ठीक है, आदि पर फीड करते हैं ये लोग। जो जुवेनाइल स्टेज पे जाते हैं, थोड़े किशोर अवस्था में जाते हैं, तो नीले हरे शैवाल खाते हैं जो कि समुद्र में आपके, नदियों में आपके ब्लू एल्गी पाई जाती है, ब्लू ग्रीन एल्गी, उसको खाते हैं और डायटम्स खाते हैं, ठीक है, डायटम्स से फीड करते हैं। वयस्क जो हो जाते हैं एडल्ट, वो बैथिक भोजन या फिर बेंथिक फूड बोल दीजिए, उस पर फीड करते हैं। तो उसके बाद है आपका इलॉप्स मंचाटा, मन्ना, मचनाटा, छोटी मछली और ये क्रस्टेशियंस खाते हैं, ये कार्निवोरस होते हैं, मांसाहारी होते हैं। तो आप हर एक स्पीसीज़ के नाम और उनकी जो फीडिंग हैबिट है वो याद रखिए, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट चीज़ें सेम हो जाती हैं। जैसे कि जो जेविनाइल स्टेज पे होगा वो एल्गी ही खाएगा, और जो फ्राई स्टेज पे होते हैं वो डायटम्स खाते हैं। तो आपको अधिकतर सभी मछलियों में जो लगभग हार्बीवोरस है ना, तो यही खाती हैं चीज़ें, हार्बीवोरस वाली। जो मांसाहारी हैं, कार्निवोरस हैं, वो थोड़ी सी चीज़ें अलग हो जाएंगी उनकी, और उसमें जो बड़ी मछलियाँ होती हैं छोटे वो खा जाती हैं। तो इस चार्ट को एक बार आप रिवाइज़ कर लीजिए। उसके नीचे एक और है, यहाँ पे और भी अलग-अलग स्पीसीज़ के नाम दिख जाएंगे आपको, उनके फूड और आपके फीडिंग हैबिट। यहाँ पे ज़्यादातर आपके ओमनीवोरस हैं, सर्वाहारी हैं। ये जू प्लैंकटन भी खाएंगे और दूसरे जो कीड़े मकोड़े हैं वो भी खाएंगे, एल्गी भी खाएंगे, सब खाएंगे ये, ठीक है। जैसे आपका मुगिल पार्सिया है, फ्राई की स्टेज पे फाइटो खाता है और जू प्लैंकटन पर फीड करता है। और फिंगरलिंग जो वयस्क और एडल्ट है जो डायटम्स खाते हैं। कॉपोड्स और पॉलीचेट पर ये फीड करते हैं जो वयस्क यानी फिंगरलिंग्स और एडल्ट जो होते हैं। उसके साथ साथ कुछ सड़े गले जो ऑर्गेनिक खाद होते हैं ये खाते हैं। एमटेड आपका मुगिल पारसिया था वो, मगलटेड जो हो गया वो शैवाल खाता है, डायटम्स खाते हैं, सड़े हुए कार्बनिक पदार्थ पर ये फीड करते हैं जो कि सर्वाहारी होते हैं। तो ये अलग अलग स्पीसीज़ के नाम एक बार देख लीजिए और उनकी फीडिंग हैबिट आप याद रख सकते हैं। उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। फिश एक्वाकल्चर, Fisheries और एक्वाकल्चर के अंडर में आते जो हैं इंटेंसिव एक्वाकल्चर और एक्सटेंसिव एक्वाकल्चर। इंटेंसिव एक्वाकल्चर क्या होता है? Managed aquaculture, control through human engineered, ठीक है, जो ह्यूमन इंजीनियर के थ्रू कंट्रोल किया, such as managing water quality and sources of food.
उसके बाद extensive aquaculture, manage aquaculture depend on the local natural setting such as pond, coastal areas. तो अगर आपको एग्जांपल में पूछ ले कि पॉन्ड्स और कोस्टल एरियाज जो होते हैं वो कौन से एक्वाकल्चर में आते हैं, एक्सटेंसिव फिर इंटेंसिव, तो आप उसके लिए सक्षम हैं मार्क कर पाएँ। उसके बाद आपका game fish, fish such as trout, ये आपकी गेम फिश में आती है, raise to become replenishment stock for the natural sport fisheries. Okay, game fish ये होगा, ट्रॉट जो है एक इसमें स्पीसीज है जो कि रेस की जाती है become a replenishment stock for the natural sports fisheries. उसके बाद आपकी फीडिंग हैबिट में आ जाती है, सॉरी ब्रीडिंग हैबिट में आपका एनाड्रोमस, कैटाड्रोमस, पोटामोड्रोमस और ओसेनोड्रोमस। अब जो ब्रीडिंग की हैबिट होती है फिश की, ठीक है, ब्रीडिंग की जो हैबिट होती है वो दो प्रकार की होती है, आपका डायाड्रोमस और उसके बाद आपका है मोनोड्रोमस। मोनोड्रोमस में आपका कौन कौन सा आता है, ये पी और ओ, पोटामोड्रोमस और ओसियानोड्रोमस, ये दोनों आपके मोनोड्रोमस में आते हैं, और डायाड्रोमस जबकि एनाड्रोमस और कैटाड्रोमस आते हैं। अब इनके बारे में समझते हैं। तो एनाड्रोमस जो फिश है, migratory fish that live in the salt water but breed in fresh water. ये रहते तो हैं सॉल्ट वाटर में, लेकिन जो बच्चे देते हैं वो आके फ्रेश वाटर में, ब्रीड कहाँ करते हैं, फ्रेश वाटर में करते हैं। एग्जाम्पल जरूर से याद रखिए, salmon, smelt, American shad, striped bass, lamprey, gulf sturgeon, hilsa. तो कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि एनाड्रोमस फिश के अंदर में आते हैं, जो कि साल्ट वाटर में रहते हैं लेकिन वो ब्रीड करते हैं फ्रेश वाटर में। ऐसे ही आपका कैटाड्रोमस के बारे में याद रखिए, जस्ट उल्टा, ये रहते तो हैं फ्रेश वाटर में, ठीक है, लिविंग कहाँ पे, लिविंग है फ्रेश वाटर, और जो ब्रीड करते हैं वो सॉल्ट वाटर में। दोनों की ब्रीडिंग हैबिट याद रखिए कि रहते कहाँ पे और ब्रीड कहाँ पे करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो जो एनाड्रोमस होता है तो सॉल्ट वाटर में रहता है, ब्रीड के टाइम पे वो फ्रेश वाटर में चला जाता है। कैटाड्रोमस जो होता है वो फ्रेश वाटर में रहता है लेकिन ब्रीडिंग के टाइम पे वो सॉल्ट वाटर में चला जाता है। इसके अलग अलग एग्जाम्पल है, जैसे अमेरिकन इल, यूरोपियन इल, तो जितने भी इल इल वाले लास्ट में इल लगा होगा, आपके एग्जाम्पल दे दिया कि which of the following is not a catadromous fish. तो इल इल जहाँ पे इन में लगा होगा आपको पता चलेगा ये तो कैटाड्रोमस है। अगर उसमें आपको हिल्सा दिख गया, सैलमोन दिख गया, तो आप मान सकते हैं कि भाई हाँ ये एनाड्रोमस है, कैटाड्रोमस नहीं है। तो ये सारे एग्जाम्पल भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। उसी में आपका amphidromous fish, migratory fish that live in both fresh and salt water, independent of breeding, ठीक है। तो ये जो एम्फीड्रोमस एक कैटेगरी है फिश की, जो कि ये माइग्रेटरी फिश में आती है, ये दोनों सॉल्ट और फ्रेश वाटर दोनों में रहती है। तो ये याद रखिए एम्फीड्रोमस के बारे में अगर पूछे जाते हैं which of the following fish is live in both fresh and salt water, तो एम्फीड्रोमस आपको पता होना चाहिए। पोटे पोटेमोड्रोमस के बारे में बात करें तो migratory fish that move within fresh water only.
जो ये माइग्रेटरी फिश है वो केवल और केवल फ्रेश वाटर की तरफ मूव करती है। एग्जाम्पल के रूप में कार्प्स, कैटफिश एंड ट्रॉट। ओशियनोड्रामस में आपका migratory fish that move within salt water only. ये कहाँ पे मूव करती है? केवल और केवल सॉल्ट वाटर में, ठीक है। तो ये ये क्लियर होगा ये पेज। इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है, आप जरूर से एक से एक दो बार रिवाइज करिए। उसके बाद भी कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज हैं, उसके बारे में याद रख सकते हैं। जैसे आपका मैरीकल्चर हो गया। मैरीकल्चर क्या है? ये specialised branch of aquaculture which includes fresh water aquaculture, ठीक है, involving the cultivation of marine organism for food and other product in the open ocean, ठीक है। जो ओपन ओशियन होता है वहाँ पे हम इनक्लोज सेक्शन बना देते हैं, लाइक हम ओशियन के जो किनारा होता है, समुद्र का किनारा जहाँ पे नदियाँ आके मिलती हैं, वहाँ पे टैंक्स पॉन्ड्स के रूप में हम इस तरीके का स्ट्रक्चर बना देते हैं ताकि हमको एक्स्ट्रा वाटर की ज़रूरत ना पड़े कहीं से, उसी वाटर में हम उनको फीड भी प्रोवाइड करा पाएँ, उनको ग्रो कर पाएँ, उनका कैप्चर भी कर पाएँ, उनको फिशिंग आराम से कर पाएँ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं mariculture. Brood stock, fish of any particular species which raise for the reproduction purpose, ठीक है। रिप्रोडक्शन पर्पज़ के लिए हम अगर फिश को ग्रो करते हैं, रेज करते हैं, तो उसको बोलते हैं ब्रूड स्टॉक। यूरीहेलाइन, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, और स्टेनोहेलाइन। यूरीहेलाइन कौन से ग्रुप में आते हैं? तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि वाइल्ड रेंज ऑफ सैलिनिटी को अडॉप्ट करते हैं, ठीक है, adopted to wild wide range of salinities. तो इसके एग्जाम्पल के रूप में अगर आप देखेंगे तो यूरीहेलाइन में आपका मॉली फिश हो जाता है which can live in fresh water, brackish water और सॉल्ट वाटर। तो वाइल्ड रेंज ऑफ सैलिनिटी, भैया इनको कहीं भी रख दो आराम से ज़िंदा रह लेंगे, कितना भी खारा पानी हो आराम से ज़िंदा रह लेंगे। तो ये मॉली फिश जो होता है इसके कैटेगरी में आता है। सेम उल्टा है stenohaline. Stenohaline describe organism usually fish that can not tolerate a wide fluctuation in the salinity of water, ठीक है। जैसे आपका एग्जाम्पल है आपका गॉड फिश, गोल्ड फिश और हेड डॉग। तो ये दो एग्जाम्पल है स्टेनोहेलाइन के। ये दोनों याद रखिए क्या होता है और उनके एग्जाम्पल क्या है। Halocline, the zone of ocean in which salinity increases rapidly with the depth. ये कुछ नहीं है, जोन है आपका जहाँ पे सैलिनिटी जो होती है, खारापन, वो बहुत तेज़ी से मतलब कि बढ़ता है डेप्थ के साथ में, इसको बोलते हैं हेलोक्लिन। आगे क्या है, आगे कुछ और टर्म्स हैं, जैसे कि आपका पॉलीकल्चर। पॉलीकल्चर क्या होता है? This is the practice where more than one species of aquaculture organism are cultured in the same pond. तो सेम पॉन्ड में एक से ज़्यादा अगर हम एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म को कल्चर्ड कर रहे हैं, उनको ग्रो कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं आपका पॉलीकल्चर।
ठीक है। अ, उसके बाद है आपका snagging, method of catching fish by jerking an unbaited hook through the water. तो नदियों के किनारे आपने मछुआरे देखे होंगे, तो हुक के थ्रू और जर्किंग के थ्रू वो फिश को कैप्चर करते हैं, उसको बोलते हैं सैगिंग। तो ये दो तीन टर्म है। टर्म अगर आपको दिखता है डिफिनेशन में तो आप ऑप्शन में अगर ये दिखता है सैगिंग तो उसको करेक्ट ऑप्शन मार्क कर पाएँ। तो कुछ टर्म्स याद रखें इसमें, इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो हैं। सेम तरीका आपका टैगिंग, टैगिंग कुछ नहीं होता, जब हम फिश को कैप्चर करते हैं तो उनके अलग अलग जो स्पीसीज होती है, उनकी अलग अलग वैरायटी होती है, उनके साइज़ के हिसाब से हम लोग मार्क कर देते हैं बॉक्स के ऊपर। आप कहीं पे अगर देखेंगे समुद्र किनारे जो बॉक्सेस रखे होते हैं जिसमें मछलियाँ पकड़ के रखी होती हैं, उसमें कुछ ना कुछ नंबर या फिर कुछ डाल के ए बी सी डी वो टैग मार देते हैं कि भैया ये इस तरीके की है, कौन सी वैरायटी है, कितना साइज है, उसको टैग कर देते हैं। बस वही होता है टैगिंग, और ज़्यादा कुछ नहीं है। अ, उसके बाद ये वाली जो स्लाइड है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अ, यहाँ से क्वेश्चन आपके बनने के चांसेस हैं। अब पूछ लिया कि भाई जैसे कि mahseer fish is belong to which state, तो उसकी स्टेट का नाम पता लगे कौन सी स्टेट की फ़िश है। अ, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। जैसे आपका हिल्सा साइड जो है वो वेस्ट बंगाल से है, अ, स्टेट फीस कौन सी है, वेस्ट बंगाल की है। एमपी से आपका महसीर है। उत्तर प्रदेश में कंडला, चिंताला, चिंताला, तो ये सारे जो, अ, फीस हैं आपके उत्तर प्रदेश में बिलोंग करते हैं। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, अ, तो यहाँ पे आपके जो, अ, स्टेट फीस है गोल्डन महसीर, इन सभी स्टेट की स्टेट फीस है। मणिपुर का पोंगा और कंबाली। केरला की बात करें तो, अ, बैंडेड इट्रोप्लस जो है आपकी केरला की स्टेट, अ, स्टेट फीस है। मांगुर जो है बिहार की स्टेट फीस है। इनके अलग-अलग स्टेट फीस के नाम में दिए हुए हैं, तो उसके साइंटिफिक नेम याद रखिए क्या बोलते हैं उनको, ठीक है। उसके बाद इस स्लाइड में आपके लिए हमने कुछ यहाँ पे फ़िश के नाम, उनके कॉमन नेम है और यहाँ पे साइंटिफिक नेम दिए हुए हैं, तो एक बार ज़रूर से इन्हें याद रखिए। ज़्यादा नहीं है लेकिन इनके सारे नाम आप ज़रूर से एक बार अपने मन में रखिए, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन बना कि ब्राउन ट्रॉट का साइंटिफिक नेम क्या है, तो Salmo trutta, brown trout Salmo trutta, rainbow trout Oncorhynchus, ठीक है। Tor mahseer tor tor, golden mahseer Tor putitora, Asian sea bass Lates calcarifer, tiger perch कौन सा है, टेरापोन, टेरापोन जर्बुआ, और ग्रासी ग्रैपर जो है आपका एपिने फेलोस्टोविना, कुछ ऐसा नाम है, देख लो आप। अ, इंडियन ऑयल सैड, सैडिन की बात करें तो आपका सैडिनेला।
ने सार्डिनेला। तो ये कुछ फ़िश के कॉमन नेम है और उनके साइंटिफिक नेम है, एक बार ज़रूर से आप याद रखिए। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। ये पार्ट वन था आपका, ठीक है। पार्ट टू में आपका हम कराएंगे कुछ जो बायोफ्लोक टेक्निक है और कुछ इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उसके बारे में, अलग-अलग नाम क्या है उसमें, अलग-अलग जो इक्विपमेंट यूज होते हैं उनके बारे में। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया, कुछ गलती हो गई तो माफ़ करना, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और इसके ऊपर टेस्ट मैं कराऊंगा सेकेंड पार्ट के बाद। और एग्री इंजीनियरिंग का टेस्ट देना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको फ्री में जाकर उसको अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास तक के लिए धन्यवाद।